दोस्तों, अगर आप कोई आयुर्वेदिक दवा प्रयोग कर रहे हैं या फिर भविष्य में प्रयोग करने का विचार कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखेगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको आयुर्वेद के नाम पर बिकने वाली दवाइयों की कड़वी सच्चाई बताने वाला हूँ, जो आपको सोचने के लिए मजबूर जरूर कर देगा। तो चलिए बिना देर के प्रारंभ करते हैं। नमस्कार मित्रों, मैं Dr.Robin Sharma आप सभी का स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज के इस वीडियो में कुछ खास बीमारियों और समस्याओं के लिए तुरंत लाभ दिखाने वाली आयुर्वेदिक दवाइयाँ, कहने को आयुर्वेदिक दवाइयाँ, उनके बारे में बात करेंगे। खास तौर पर यौन समस्याओं से संबंधित बाजार में बिकने वाली या फिर मिलने वाली आयुर्वेदिक औषधियाँ, पावर, स्टेमिना या फिर वजन को तेजी के साथ घटाने और बढ़ाने वाली आयुर्वेदिक औषधियों की सच्चाई आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले वजन को बढ़ाने वाली आयुर्वेदिक दवाइयों के बारे में बात कर लेते हैं। मान लीजिए आप बाजार से एक दवा लेकर आते हैं या फिर कोई वैद्य या फिर कोई आयुर्वेदिक चिकित्सक आपको वजन बढ़ाने की औषधि बना कर देता है और वो दवा खाने के पहले या दूसरे दिन से ही आपको भूख बहुत अच्छी लगने लगे, आपका वजन तेजी के साथ बढ़ने लगे और 10 से 15 दिनों में आपको अपने वजन में बहुत ही अच्छे फर्क की अनुभूति हो, इतना अच्छा फर्क कि आपका वजन 3 से 5 किलो तक बढ़ जाए, तो आपको समय रहते सावधान हो जाने की आवश्यकता है, क्योंकि ये सभी दवाइयाँ केवल नाम से ही आयुर्वेदिक है। पूरी पूरी संभावना है कि इन दवाइयों में अंग्रेजी दवाइयों का मिश्रण किया गया है और आमतौर पर इस प्रकार की स्थिति में साइप्रोहेप्टाडिन और डेक्सा जैसी खतरनाक दुष्प्रभाव दिखाने वाली अंग्रेजी दवाइयों का आमतौर पर प्रयोग किया जाता है, जिनके दुष्प्रभाव के विषय में आप ना ही पूछे बेहतर रहेगा। यदि फिर भी आपके मन में इनके दुष्प्रभाव जानने की इच्छा है तो नीचे के कमेंट सेक्शन को जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि बहुत से लोग इस प्रकार की औषधि का प्रयोग करके आज भी पछता रहे हैं और वो अपने अनुभव आप सभी के साथ नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर साझा करेंगे। कुछ इसी प्रकार का काम आयुर्वेद के नाम पर मिलने वाली वजन को तेजी के साथ कम करने वाली दवाइयों में भी होता है। वहां भी कुछ खतरनाक अंग्रेजी दवाइयों का प्रयोग किया जाता है जिनका दुष्प्रभाव भविष्य में बहुत ही भयावह रहता है। यहां तक कि कुछ झोला छाप हाइपोथायराइडिज्म में प्रयोग किए जाने वाली दवाइयां वजन को तेजी से कम करने के लिए रोगी को वजन कम करने वाली दवा बनाकर खिलाते हैं, जिसका प्रभाव यह होता है कि वजन तो तेजी के साथ कम होता है, परंतु जब तक दवा का रोगी प्रयोग करता है, जैसे ही दवा का वो प्रयोग समाप्त करता है या फिर बंद करता है, उसका वजन दुगनी तेजी के साथ बढ़ना प्रारंभ हो जाता है और जो प्राकृतिक हार्मोन्स के साथ जो छेड़छाड़ की गई है उसका दुष्प्रभाव रोगी को भविष्य में कभी ना कभी अवश्य झेलना पड़ेगा। कुछ इसी प्रकार के दुष्प्रभाव पावर और स्टेमिना को तेजी के साथ बढ़ाने वाली आयुर्वेद के नाम पर बिकने वाली बहुत सी दवाइयों में पाया जाता है। वहां खतरनाक दुष्प्रभाव करने वाले स्टेरॉइड का प्रयोग किया जाता है और ऐसा करने का भयावह परिणाम भविष्य में खिलाड़ियों को या फिर पावर और स्टेमिना को बढ़ाने की इच्छा रखने वाले युवाओं को झेलना पड़ता है। अब बात कर लेते हैं पौरुष दौर्बल्यता के लिए बाजार में मिलने वाली या फिर बहुत से वैद्य और आयुर्वेदिक चिकित्सकों द्वारा प्रयोग किए जाने वाली ऐसी औषधियों की जो अपने पहली खुराक से ही आपको लाभ दिखाई देना प्रारंभ कर देती है। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। अब अगली दो लाइन आप ध्यान से सुनिएगा क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। कोई भी आयुर्वेदिक औषधि जो अपनी पहली खुराक से आपको पौरुष दौर्बल्यता में हैरान कर देने वाला सकारात्मक प्रभाव दिखाती है, पूरी पूरी संभावना है कि उस दवा में अंग्रेजी दवा का प्रयोग किया गया है या फिर अफीम और भांग जैसे नशीले पदार्थों का प्रयोग किया गया है। जी हाँ, चाहे वो दवा कोई भी क्यों ना दे रहा हो। यहां तक कि आप यदि मुझसे कोई दवा लेते हैं और आपको पहली खुराक में हैरान कर देने वाला सकारात्मक प्रभाव नजर आता है तो आपको जरूर अपने मन में ये प्रश्न उठाना चाहिए कि कहीं इन दवाइयों में अंग्रेजी दवाइयों का प्रयोग तो नहीं किया गया, कहीं इसके अंदर भांग और अफीम जैसे नशीले पदार्थों का प्रयोग तो नहीं किया गया। दोस्तों, इस प्रकार की आयुर्वेदिक दवाइयों में आमतौर पर अंग्रेजी दवाइयाँ, विशेष तौर पर सिडेनाफिल, टडालाफिल, सियालिस जैसी दवाइयों का प्रयोग किया जाता है। इन अंग्रेजी दवाइयों का अधिक प्रयोग संपूर्ण रूप से पुरुष यौन क्षमता को समाप्त करने की अपने अंदर क्षमता रखता है और कुछ इसी प्रकार का दुष्प्रभाव भांग और अफीम आदि नशीले पदार्थों से बनी औषधियों का लंबे समय तक प्रयोग करने से भी होता है। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर गलती किसकी है? जी हाँ, निश्चित तौर पर दवा बनाने वाले की गलती अवश्य है, परंतु यहाँ मैं रोगी की भी, जो दवा ले रहा है उसकी भी गलती उतनी ही मानता हूँ, क्योंकि अंग्रेजी दवाइयों का इतना अधिक प्रचलन हमारे चारों तरफ हो चुका है कि हमें हर प्रकार की समस्या में आदत पड़ गई है कि अभी खाई हुई दवा का हमें 10 से 15 मिनट में परिणाम अवश्य प्राप्त हो जाना चाहिए और कुछ ऐसी ही उम्मीद हम आयुर्वेदिक या फिर होम्योपैथिक दवाइयों से भी करते हैं। दोस्तों, ऐसा नहीं होता है। किसी भी बीमारी को जड़ से समाप्त करने के लिए समय और धैर्य दोनों की आवश्यकता होती है और आपकी इसी अधीरता का लाभ उठाते हैं आयुर्वेद के नाम पर ठगी करने वाले। दोस्तों, आपका शरीर आपका ही है, आपको इसका सबसे ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। इन दवाइयों का ना केवल आपको शारीरिक हानि के रूप में भुगतान करना पड़ता है, बल्कि आर्थिक रूप से भी ये आपको हानि पहुंचाते हैं और लंबे समय में यह आपके आयुर्वेद के प्रति विश्वास को भी डगमगाने का काम अवश्य करेंगे। तो आपको इस प्रकार की औषधियों का प्रयोग करते समय अवश्य ही सावधानी बरतनी चाहिए। हालांकि यहाँ मैं एक बात अवश्य कह देना चाहूँगा, ऐसे बहुत से रोग हैं जिनके अंदर पूर्णतः सुरक्षित तरीके से आयुर्वेदिक औषधियों का प्रयोग कर बहुत ही शीघ्रता के साथ यहाँ तक कि पहली या दूसरी खुराक से ही आपको लाभ की प्राप्ति करवाई जा सकती है। परंतु जिन जिन रोगों का और समस्याओं का मैंने आज के इस वीडियो में नाम लिया है, उन रोगों में प्रमुखतः प्रयोग किए जाने वाली कोई भी ऐसी आयुर्वेदिक दवा नहीं है जो अपनी पहली या दूसरी खुराक से असर दिखाना प्रारंभ कर दे और उसके अंदर किसी भी प्रकार के नशीले पदार्थों का प्रयोग ना किया गया हो या फिर अंग्रेजी दवाइयों का प्रयोग ना किया गया हो। तो दोस्तों, आशा करता हूं आपको मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो अधिक से अधिक लोगों के पास शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सुझाव अपने सवाल मुझे नीचे कमेंट के माध्यम से बताइए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी आगे चाहता हूँ, मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।